तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव रहने वाली, तो अंत तक वीडियो को ज़रूर देखिए। तो चलो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं कि जो betta fish होती है, तो betta fish के फिन होते हैं वो Fin cut हो जाते हैं या फिर fin rot हो जाता है, तो उसको रीग्रो कैसे करें। ये बहुत मतलब क्वेश्चन आते हैं मुझे इंस्टाग्राम पे भी और कम, कमेंट सेक्शन में भी। तो इसी पे मैंने आज ये वीडियो बनाई है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको तीन से चार प्रिकॉशंस लेने हैं नॉर्मली, जो कि मैं आने वाली वीडियो में अभी आप बताने वाला हूँ। तो आपको सिंपली क्या करना है, तो आपको फर्स्ट स्टेप क्या करनी है, जो इंडियन आलमंड लीव आता है वो उसे उसमें डाल देना है, ओके, जो कि दो से तीन दिन के बाद में ऑटोमेटिकली सक होके वो नीचे आ जाएगा, ओके। तो चलो देखते हैं अभी सेकंड स्टेप क्या करनी है हमें। जैसे कि आप अगर देख पा रहे हो इधर कि नॉर्मल डस्ट है, नॉर्मल ऐसा मतलब हो चुका है इसका, तो फटके में आप उसको चेंज कर लीजिए। जितना वाटर अच्छा रहेगा इसकी फिन रीग्रो करना उतना जल्दी से स्टार्ट कर देगी, ओके। ये इसका बेसिक रूल है। अगर आप उसकी अगर फ्रेश वाटर रखते हो तो या आ, इतना अच्छा दिख मतलब रहेगा वो। और आ, आप ये आप अगर आप देख पा रहे हो जो पिछली वीडियो थी, पिछली वीडियो के कंपेयर में अभी ये आप देखो इसके फिन कितने बढ़िया हो चुके हैं। ये आप अगर आपने अभी तक ये वीडियो देखी नहीं कि मेरे फ़िश को क्या हुआ, तो यहाँ पे आई बटन आ रहा है, तो आई बटन पे क्लिक कीजिए, तो आपको टोटली डिटेल आपको मिल जाएगा कि एक्चुअल में क्या हुआ था मेरे Aquarium फ़िश के साथ। तो ओके, तो तब की ये देखिए ये कैसा मतलब दिख रहा था तब, और अब ये आप देखिए ये अभी कैसा है, मतलब टोटली ये ग्रो करना चालू स्टार्ट हो गया है। मतलब आप देख पा रहे हो इसका जो फिन का ऊपर का जो फिन है वो ऊपर का फिन टोटली कट हो चुका था, मगर आप अभी देखिए आप मतलब टोटली आ चुका है ये। और पीछे का भी फिन देखिए टोटली पीछे का भी फिन आ चुका है, नीचे का फिन आ चुका है, टोटली ग्रो हो रहा है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, यही दो से तीन रीज़न से आपको ये फॉलो करने हैं। ये तो दो से तीन ये फिर रीज़न क्या है कि आपको फर्स्टली आलमंड जो इंडियन आलमंड लीव्स आता है वो आपको डाल देना है, ओके। और फ्रिक्वेंटली वाटर आपको चेंज करते रहिए। अगर आपको दिखता है कि वाटर गंदा हो चुका है, गंदा इन द सेंस अगर आप आलमंड लीव डालते हो तो आलमंड लीव्स के बाद में वाटर थोड़ा टैन कलर में दिखेगा, ओके। टैन मतलब नॉर्मली नॉर्मली अपना जो एक्वेरियम नदी का पानी होता है थोड़ा सा टैन वाटर बोलते हैं, वैसा दिखेगा। तो वो तभी आपको चेंज नहीं करना है। जब आपको नीचे की डस्ट दिखेगी, जैसे आप देख पा रहे हो कि नीचे की डस्ट यहाँ पे रुकी हुई है, तो वैसे डस्ट दिख रही है तो आप वाटर चेंज कर लीजिए, थोड़ा एक्वेरियम धो लीजिए, ओके।
आप उसका जो फूड है, फूड अच्छे में का दीजिए। अगर आप फूड अच्छे में का देते हो तो ऑटोमेटिकली ये ग्रो खुद ब खुद अच्छा ग्रो करना स्टार्ट कर देगी। तो मैं इसको फूड में क्या देता हूँ, तो चलो ये देख। और अगर आप ब्लड वर्म देते हो, ड्राइड ब्लड वर्म का ये जो नॉर्मल हेलो फूड का पैकेट आता है 250 का, तो अगर आप ये उसको देते हो ये भी एक बेस्ट ऑप्शन है। और बाद में ये जो बेटा पैलेट्स है, बेटा पैलेट्स की भी अगर आपने वीडियो देखी नहीं होगी तो यहाँ पे आई बटन आ रहा है, आई बटन पे जाइए, उसके अनबॉक्सिंग मैंने ऑलरेडी वहाँ पे की हुई है, वो कैसा है क्या है उसका रिजल्ट क्या है ये भी उस पर दिया हुआ है, तो वहाँ पे जाके चेक कीजिए। तो ये भी आप दे सकते हैं, ये भी बेस्ट फूड है। बाद में एक गप्पी बीट करके एक फूड आता है जो कि गप्पीज फिश के लिए आता है, जो मैं ऑलरेडी उस पर एक वीडियो बनाने वाला हूँ, ओके, तो वो भी देख सकते हैं। मतलब जिसमें ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स है, न्यूट्रिएंट्स जितने ज़्यादा हो गए उतने अच्छा उसका ग्रो होगा, उतना रैपिडली वो ग्रो करेगी। तो अब ये दिखाता हूँ ये कैसे है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो अभी ये ड्राइड ब्लड वर्म्स है, जो कि अगर आप इस पर अगर आपको रखते हो जो अपनी betta fish है उसे, तो मेरे ख्याल से एक महीने में तो आराम से आ जाएगी हंड्रेड परसेंट, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स इसमें रहता है। और ये है बेटा पैलेट्स, जो कि अल्टीमेट जो Fish Food था बेटा का, मैंने ऑलरेडी वीडियो दी हुई है, तो वो वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हो। तो अगर आप इस पे भी रखते हो, इसमें भी एक से डेढ़ महीने में आपको रिजल्ट अच्छे से दिख जाएगा। और ये जो है गप्पी बीट का फूड, ये भी दे सकते हो, ये भी इसमें भी बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स रहते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, ये तीनों जो फूड्स है ये देता हूँ। मतलब कैसा है, ये जो फूड है ये मैं मॉर्निंग में देता हूँ, और कई बार ये तो कंटिन्यू है, जो ब्लड वॉर्म है ब्लड वॉर्म तो मैंने कंटिन्यू रखा हुआ है। और जो बेटा पैलेट्स है बेटा पैलेट्स एक दिन देता हूँ और दूसरे दिन जो गप्पी बीट का फूड आता है वो देता हूँ। मतलब अल्टरनेट डेज में ये दोनों अल्टरनेट के हिसाब से देता हूँ। तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगा, अगर आपको जल्दी से जल्दी आपका बेटा का फिन रिग्रो करना है तो आप ब्लड वर्म्स दीजिए। तो ब्लड वर्म्स देखिए अगर आप देते हो तो फटके में खाता है ये, मतलब बहुत उसको बहुत पसंद भी है और जल्दी से खाता भी है और अच्छे से रहता है। तो इससे क्या होगा कि जल्दी से ये ग्रो करना स्टार्ट कर देगा। तो अगर आप सिर्फ और सिर्फ जो ब्लड वर्म्स है, ब्लड वर्म्स पे अगर आप इसे रखते हो तो बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट आएगा इसका, मैं हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी दे सकता हूँ उसकी। अगर आपको, अगर आप ब्लड वर्म पे रखते हो ना तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ विद इन वन मंथ, क्योंकि आप देख पा रहे हो कि जो मैंने वीडियो अपलोड की थी ये एक महीने पहले ही अपलोड की थी, तो एक महीना भी नहीं, मतलब दो वीक पहले अपलोड की थी। दो वीक पहले का रिज़ल्ट, मतलब फीस देखिए मेरी जो betta fish है और अभी की फ़िश देखिए, टोटली ज़मीन आसमान का फ़र्क है उसमें। इतना रैपिडली ये ग्रो करती है ना, मतलब जो फिन सर ये। तो दोस्तों मैं आपको एक ही सजेशन दूंगा कि आप इसका अगर फिन है जो उसको जल्दी से ग्रो करवाना है तो फूड में कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल भी ना करें। अगर आप फूड में अगर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे हो ना तो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको रिजल्ट दिखेगा। अगर आप फूड के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करोगे तो फ़िश इतनी मतलब एक्टिव दिखेगी भी नहीं और वो फिन जल्दी ग्रो भी नहीं होगे। अगर हो भी जाते पर उतने जो कलर आने वाला है, जो बूस्ट आने वाला है कलर, वो उतना अच्छा आएगा नहीं। ओके, तो मैं यही सजेस्ट करूँगा कि अच्छे में का अच्छा फूड आप उसे दो, यानी वो फिन भी रिग्रो हो जाए और फिश भी हैप्पी रहे। ओके, तो अगर ये आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।
हमारे न्यू वीडियो आ गया है, उसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और उसको शेयर कीजिए। बाय।